कांग्रेस ने अपना वचन पत्र जारी कर दिया है। Indore में कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता चरण सिंह सपरा ने वचन पत्र जारी किया। बंसल न्यूज से खास चर्चा में चरण सिंह सपरा ने बीजेपी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि कांग्रेस अपने वचन पत्र के सभी वादों को पूरा करेगी और इस बार Madhya Pradesh की जनता जो है वो कांग्रेस का साथ देगी।
Madhyapradesh में विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस ने अपना वचन पत्र जारी कर दिया है और Indore में कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता चरण सिंह सपरा जी इस वक्त मौजूद हैं, जिनकी मौजूदगी में वचन पत्र जारी हुआ है। सपरा जी, सबसे पहले तो कितना जो है वो कांग्रेस कमिटेड है इस वचन पत्र के साथ में Madhyapradesh में खास तौर पर ये चुनावी जंग के बीच में?
कांग्रेस पार्टी पूरी तरह से कमिटेड हमेशा रही है, आज भी है और आगे भी रहेगी। और आज Madhyapradesh की जनता ही नहीं, देश की जनता ये जानती है कि कांग्रेस पार्टी या कांग्रेस का नेतृत्व जो कहता है वो करता है। तो हमने अगर वचन पत्र बनाया है तो व्यापक रूप से उसके ऊपर एक स्टडी हुई है। हर वर्ग के लिए हमने उसके लिए कुछ ना कुछ योजना उसमें बनाई है और हम उसको पूरा करेंगे।
Sir, as a national spokesperson किस कितना असर आप देख रहे हैं Madhyapradesh में खास तौर पर? और कहा जा रहा है कि एमपी के लिए खास तौर पर राहुल गांधी, प्रियंका गांधी एक अलग से रणनीति तैयार कर रहे हैं, क्या कुछ लग रहा है सर, इन चेहरों के दम पर कांग्रेस का परफॉर्मेंस कैसा क्या रहेगा?
देखिए, पूरे देश के अंदर अब जनता जान गई है कि ऐसा कोई सगा नहीं जिसे मोदी जी ने ठगा नहीं। ये वादे पूरे नहीं करते हैं, जुमला जीवी हैं, जुमले बोलते हैं, आगे निकल जाते हैं। जनता के मुद्दे हैं उस पर ये चर्चा नहीं करना चाहते, ध्यान भटकाना चाहते हैं। तो ऐसे ध्यान भटकाने का या गोल पोस्ट चेंज करने का काम जो भारतीय जनता पार्टी करती है, उसको देखते हुए भारत की जनता को ये पता चल गया है कि अब ये कोई काम के नहीं रहे।
सर, इस वचन पत्र के जरिए जनता से कितना कनेक्ट कर पा रहे पाएगी कांग्रेस?
आप अगर पूरे वचन पत्र को पढ़ेंगे, एक हजार उनतीस उसमें वचन हमने दिए हैं। मैंने तो अभी सौ एक सौ एक आपको पढ़ के बताए और जनता को पूरी तरह से विश्वास है कि कांग्रेस पार्टी अगर ये वचन कर रही है तो वो पूरा करेगी, हमको फायदा होगा।
चलिए, यहाँ पर चरण सिंह जी हैं और साफ तौर पर कह रहे हैं कि जो वचन पत्र है उन पर कहीं ना कहीं यहाँ पर जनता भरोसा जताएगी और उन्हीं के दम पर कहीं ना कहीं कांग्रेस जो है Madhyapradesh में सरकार बनाने में कामयाब होगी, ऐसा भी वे दावा करते हुए नजर आ रहे हैं। जितेंद्र मकवाने के साथ पीयूष पारे, बंसल न्यूज़, Indore.
Madhya Pradesh.